पैदा होने के बाद बच्चे को बड़े होते वक्त तरक्की और विकास के कई पड़ावों से गुजरना पड़ता है। इन्हें कहते हैं माइलस्टोन्स। तो ये माइलस्टोन्स होते क्या हैं? ये कुछ और नहीं बल्कि एक बच्चे को उम्र के एक पड़ाव पर क्या करना चाहिए उसके शारीरिक और मानसिक विकास को देखते हुए। मिसाल के तौर पर दो महीने के बच्चे को अपनी मां को पहचानना चाहिए, उसे देखकर हंसना चाहिए। ढाई या तीन महीने का होने पर उसे सोशल स्माइल सीखना चाहिए, दूसरे लोगों को देखकर हंसना चाहिए। लगभग साढ़े तीन या चार महीने का होने पर उसकी गर्दन स्थिर हो जानी चाहिए जब आप उसे बैठाने की कोशिश करते हैं। लगभग छह से सात महीने की उम्र में उसे बिना सहारे बैठना आना चाहिए। नौ से दस महीने की उम्र में उसे सहारा लेकर खड़ा होना चाहिए। लगभग एक साल की उम्र में उसे चलना आना चाहिए। सोलह महीने की उम्र में आपके बच्चे को दौड़ना आना चाहिए। अगर बोलने की बात करें तो छह से सात महीने की उम्र में उसे मोनोसिलेबिक शब्द बोलना शुरू कर देना चाहिए, जैसे कि माँ, ट, ब वगैरह। नौ से दस महीने की आयु होने पर उसे बाइसिलेबिक शब्द बोलने चाहिए, जैसे कि मामा, टाटा, दादा और इसके जैसे कई शब्द। एक साल का होने पर वो पहला अर्थपूर्ण शब्द बोलेगा जिसका कुछ मतलब होगा। पंद्रह महीने का होने पर पांच से दस शब्द, अठारह महीने का होने पर दस से पंद्रह शब्द, उन्नीस से बीस महीने का होने पर उसे दो शब्द वाले छोटे वाक्य बनाना आना चाहिए, जैसे कि मम्मी, टीवी और भी ऐसे कई शब्द। तो ये तो बहुत ही अहम और बेसिक माइलस्टोन्स हैं जो आपको अपने बच्चे में दिखाई देने चाहिए। अगर आपको इस बेसिक नॉर्मल विकास में कोई कमी नजर आती है तो आगे की जांच करवाने के लिए अपने पीडियाट्रिशियन से मिलें।